हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो आज हम मटर की ही रेसिपी बना रहे हैं। इसके पहले हमने आपसे मटर के पकोड़े शेयर किया था। मटर बहुत सारे रखे थे घर पे, मटर की सब्ज़ी भी बनाई, उसके बावजूद भी बहुत सारे मटर रखे थे। हमने सोचा हम क्या बनाएँ, तो हम आपके साथ आज शेयर कर रहे हैं मटर के पराठे। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, बनने में भी बहुत आसान है। आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। तो इसके लिए बहुत ही कम सामानों की ज़रूरत पड़ती है। तो देख लीजिए हमने क्या क्या लिया है। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले ना हम आटा गूँथ लेंगे, क्योंकि आटा को सेट होने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, पंद्रह से बीस मिनट में। तो पहले आटा गूँथ लीजिएगा, उसके बाद जो अंदर की फिलिंग रहेगी हम उसको तैयार करेंगे। तो आटा के लिए देखिए हम अपने मेंबर के हिसाब से यहाँ पर दो कटोरी हम गेहूँ का आटा ले रहे हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच आप इसमें बेसन डाल दीजिएगा, इससे स्वाद अच्छा आता है। एक चम्मच इसमें डाल देंगे हम अजवाइन और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। साथ ही इसमें इसको सॉफ्ट एंड क्रिस्पी बनाने के लिए हम डालेंगे इसमें एक से डेढ़ चम्मच आप इसमें डाल दीजिएगा। घी डाल भी सकते हैं, तेल डाल का हम तेल का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। इन सारी चीज़ों को पहले इस तरीके से आप बढ़िया मिक्स कर लीजिएगा और फिर धीरे धीरे पानी डालकर हमें इसे अच्छा सा आटा गूंथना है। आटा ना इसका बहुत अच्छे तरीके से आप सॉफ्ट गूंथिएगा तो आपको पराठा बनाने में बिल्कुल ही परेशानी नहीं आएगी। आटा सबसे मेन होता है पराठा बनाने के लिए। यदि आप आटा अच्छे से गूँथ रहे हैं तो पराठा भी अच्छा बन जाता है। तो आटा देखिए हम किस तरीके से गूँथ रहे हैं, कितना गीला गूँथ रहे हैं, उस तरीके से आप ध्यान दीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा मुलायम एंड सॉफ्ट आटा इसके लिए लगता है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको गूँथ लिया है, है ना। इस तरीके से आटा होना चाहिए हमारा। तो बिल्कुल प्रॉपर आपका पराठा बनेगा, ना फटेगा और ना किनारा आपका इसका फटेगा, बिल्कुल फिलिंग भी बाहर नहीं आएगा। इसको ढक के हम रख देते हैं। अब हम फिलिंग तैयार करेंगे। तो फिलिंग करा तैयार करने के लिए देखिए हमने मटर छील लिया था। इस तरीके से आप मटर छील लीजिएगा। हमने यहाँ पे एक कटोरी मटर का यूज़ कर रहे हैं। इसे है ना हमें मिक्सी में पीसना है दरदरा। पीसते समय हम इसमें डाल देंगे, ये देखिए इस तरीके से हमने तीन से चार पीस डाल दिया है अदरक के, हरी मिर्च डाल दिया है दो से तीन, ये आप अपने सब स्वाद के अनुसार डाल दीजिएगा। डाल देंगे लहसुन। लहसुन आप जितना भी खाना चाहें, हमने तीन से चार डाला है। इन सबको हम साथ में पीस लेंगे, दरदरा पीसना है आपको। ये देखिए इस तरीके से पीसना है आपको। पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा क्योंकि इसमें पानी हमें नहीं चाहिए, क्योंकि हम इसमें पराठा के अंदर फिलिंग भरेंगे। तो इस तरीके से सूखा ही पीसिएगा। किसी बाउल में निकाल लेंगे हम इसे।
ये देखिए इस तरीके से हमारा ये मटर का तैयार हुआ है। अब इसे हमें हल्का सा सेलो फ्राई करना है। तो इसके लिए देखिए हमने ले लिया है पैन। इस तरीके से आप कर लेते हो ना तो इससे क्या होता है, मटर में जो भी पानी वगैरह रहता है वो सब सूख जाता है। जब आप पराठा बेलोगे तो फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी, आसानी से आप पराठा बना सकते हो। सबसे पहले हम इसमें चुटकी भर हींग डाल दीजिएगा। हींग क्या रहता है, पेट के लिए बहुत अच्छा रहता है। जब भी हम कभी इस तरीके से चीज़ें बनाते हैं तो हींग का यूज़ कीजिएगा। इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच जीरा, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इसको हल्का हम भून लेंगे। बारीक कटा हरी मिर्च डाल देंगे। ये आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, जितना आप तीखा खाना चाहें। साथ ही इसमें हम डाल देंगे लहसुन और प्याज की पत्तियाँ। बारीक काट के आप डाल दीजिएगा इसको। हल्का फ्राई कर लेंगे इसे। इसमें अभी हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा आपको बेसन डालना है इसमें, एक से डेढ़ चम्मच। इससे क्या होता है, जो आपका फिलिंग रहेगा ना, वो आपका बढ़िया सा ड्राई सा बनेगा, सूखा बन जाएगा आपका। तो आपको बेलते समय दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप बेसन का यूज़ कर सकते हैं। बेसन को हल्का सा हम भून लेंगे ताकि उसमें कच्चापन ना लगे। अब जो हमने इसमें पीस के रखा था ना मटर का, तो उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। इस तरीके से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। अब इसमें हम थोड़े सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो एक चम्मच हमने बड़ा लाल मिर्च डाला है, आधी चम्मच हल्दी डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला एंड एक चम्मच धनिया पाउडर। ये टेस्ट को और अच्छा कर देगा आपका, तो इस तरीके से आप ज़रूर डाल दीजिएगा। ये हमने हरी धनिया, हरी मिर्च का थोड़ा पेस्ट करके इसमें डाला है, तो इस तरीके से आप भी यूज़ कर सकते हैं। एंड नमक डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार। ये देखिए, ये सारी चीज़ें तो आप थोड़ी बहुत अपनी कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसी टाइम पे हम थोड़ा सा इसमें डाल देंगे अमचूर। डालकर इसको बढ़िया सा हम भून लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, है ना, इस तरीके से देखिए आपका सूखा एकदम बढ़िया फिलिंग तैयार हो चुका है। बस इसी तरीके से इसको सेलो फ्राई ही हमको रखना है, ज़्यादा पकाने की से ज़रूरत नहीं है। एंड ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया काट के और बढ़िया मिक्स कर दीजिएगा। बस हमारा फिलिंग तैयार है। तो हम इसे अलग से एक बाउल में शिफ्ट कर देते हैं। तो एक अलग से देखिए बाउल में हमने इसको निकाल दिया है। तो देखिए फिलिंग हमारा बढ़िया सा एकदम सूखा एकदम फिलिंग हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम बनाते हैं पराठा। तो देखिए जब तक हम फिलिंग तैयार कर रहे थे उतने में हमारा आटा भी सेट हो चुका है। तो आटा देखिए हमने किस तरीके से गूँथा है, कितना गीला गूँथा है। इस तरीके से नरम ही आटा होना चाहिए आपका। तो बस इसको आप बढ़िया सा आटा लगा के इस तरीके से सेट कर लीजिएगा। और इस तरीके से लोइयाँ हम ले रहे हैं। लोइयाँ देखिए हम पराठा बेलने के लिए कितना बड़ा ले रहे हैं। एक पराठे के लिए इतना बड़ा लोई काफ़ी है ताकि आप उसमें अंदर से फिलिंग भी भर पाओ। तो इस तरीके से जितने भी आपको पराठे बनाने हैं इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा लोइयाँ इस तरीके से काट के गोल गोल करके रख दीजिएगा। तो बनाने में जल्दी जल्दी आपके पराठे बन जाएँगे। अब हमने देखिए पाटा ले लिया, थोड़ा सा परतन लगा दीजिएगा ताकि आपका पराठा चिपके ना। इस तरीके से गोल कर लीजिएगा। गोल करने के बाद हल्का सा परतन लगाइएगा आटे का और दोनों अंगुली की अंगूठे की सहायता से देखिए हम किस तरीके से इसका टोकर बना रहे हैं। तो इस तरीके से टोकर बनाना है ताकि आप जो फिलिंग है आपका मटर का वो आप इसके अंदर डाल सको, है ना। तो देखिए इस तरीके से आपको इसमें फिलिंग डालना है। फिलिंग आपका कम भी नहीं होना चाहिए, एकदम ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। बराबर आपका एक पराठा में अच्छे से आपको मसाला मिले उस तरीके से आप डाल दीजिएगा देखिए। और इस तरीके से आपको बंद करना है। तो बंद करने का तरीका आप देख लीजिए, इससे आपका पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और ये देखिए इस तरीके से आपको गोल बनाना है और बस हथेली की हल्की सहायता से आपको हल्का सा इसको चपटा कर देना है। और इस तरीके से आप फिलिंग भर भर के जितने भी आपको पराठा बनाना है ना, एक बार में आप इस तरीके से फिलिंग भर भर के रख दीजिए। बाद में आप एक साथ पराठा बेल सकते हो। तो ये देखिए एक हमने भर के रख दिया, दूसरा भी आपको बता देते हैं ताकि आपको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरीके से सेम आपको टोकर बनाना है। दोनों फिंगर का यूज़ कीजिएगा और इस तरीके से फिलिंग भर दीजिएगा अंदर। ये देखिए न कम न ज़्यादा। और बस इस तरीके से आप इसको बंद कर दीजिएगा, है ना। तो बस इसी तरीके से सारे लोइयाँ पहले बना के रख दीजिएगा, बाद में एक साथ आप पराठा बेल लीजिएगा तो आपका टाइम भी बच जाएगा और साथ में आप एक साथ बहुत सारे पराठे बना सकते हो। चलिए अब हम बेलते हैं पराठा। तो पराठा के लिए देखिए थोड़ा थोड़ा परतन लगा लीजिएगा आप ताकि वो चिपके ना। इस तरीके से हाथों से पहले दबा दीजिएगा, अच्छे से फिलिंग आपका सेट हो जाता है, बराबर हो जाता है। और बेलने का तरीका देख लीजिए, जैसे हम रोटी बनाते हैं बस उसी तरीके से देखिए हमको इस तरीके से पराठा को बेलना है। तो आप देख रहे हो हमारा ना फिलिंग बाहर आ रहा है ना उसके किनारे फट रहे हैं। कितना अच्छा एकदम गोल पराठा बना हुआ है। तो आपका आटा अच्छा रहेगा ना तो आप पराठा भी अच्छा से बना पाओगे। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से हमारा मटर का पराठा एकदम बेल रहा है, ये देखिए। बस सारे पराठे आपको इसी तरीके से बेलना है और सेकते जाना है। तो चलिए इसको हम सेक लेते हैं। पराठा जब आप सेकें ना तो एक मिनट पहले आप गैस पे रख दीजिएगा तो मीडियम में हल्का सा गर्म हो जाना चाहिए वो। तो ये देखिए इस तरीके से हमने गर्म कर लिया था, पराठा हम डाल देंगे इसमें। एंड हम इसमें डालेंगे तेल, चाहे तो आप घी का यूज़ कर लीजिए, आपकी चॉइस के ऊपर जैसे आप खाना चाहते हो। तो हम इसमें डाल देंगे हल्का हल्का चारों तरफ़ से आप हल्का सा तेल डाल दीजिएगा इसे। और ऊपर से भी देखिए हम इस तरीके से इसको ब्रश की सहायता से आप तेल लगा दीजिएगा। वन साइड देखिए हल्का सिक चुका है तो हम इसको पलट लेंगे एंड दूसरे तरफ़ भी आप हल्का सा तेल लगा दीजिएगा। एंड मीडियम फ्लेम रखिएगा, एकदम हाई फ्लेम पे भी मत कीजिएगा। मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे बढ़िया मस्त एकदम गुब्बारे की तरफ़ फूल कर तैयार होगा। ये देखिए, फिर से हमने देखिए इसको पलट दिया है। धीरे धीरे इसी तरीके से आप एक दो बार इसको पलट दीजिएगा। उसके बाद बढ़िया इसको आपको दोनों साइड से बढ़िया इस तरीके से ब्राउन ब्राउन स्पॉट होते तक सीखना है। अब देखिए हमारा पराठा कैसे फूल रहा है एकदम गुब्बारे की तरह। ये देखिए परत एकदम बिल्कुल मस्त आपकी अलग अलग एकदम आपको फिलिंग भी अंदर मिल जाएगा एंड आपकी परत भी अलग अलग हो जाएगी। इस तरीके से ये पराठा एकदम फूला हुआ है। दोनों साइड से इस तरीके से आपको ब्राउन स्पॉट होते तक सेक लेना है। तो ये देखिए कैसे गुब्बारे की तरह एकदम फूला हुआ है हमारा मटर का पराठा। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से फूला हुआ है, ना फिलिंग बाहर आया है, ना आपका किनारे से कहीं फटा हुआ है। एकदम परफेक्ट हमारा मटर का पराठा बनकर तैयार हुआ है। बस इसी तरीके से आपको सारे पराठे सेक लेना है। प्रोसेस आप ध्यान में रखिएगा कि आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। तो बस इसी तरीके से आपका भी पराठा एकदम क्रिस्पी और मज़ेदार बनकर तैयार होगा। तो इसको सर्व कर लेते हैं हम। गर्मा गर्म हमारे मटर के पराठे एकदम तैयार है। पंद्रह से बीस मिनट के बीच में आप बहुत सारे पराठे बना सकते हो। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी लगता है। कुछ अलग बनाना है आपको मटर से तो आप इस तरीके से रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हो। अंदर की फिलिंग दिखा देते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने दो टुकड़े में इसको काट लिया था। तो आप देख लीजिए परत परत एकदम अलग हो चुकी है और बीच से पूरा फिलिंग जो है आपको चारों तरफ़ मिलेगा। कितना अच्छे से हमारा पराठा एकदम बना हुआ है। तो बस इसी रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसी ट्रिक को। साथ में हमने इसमें रखा है टमाटर की चटनी। चाहे तो आप सॉस के साथ खाइए, चाहे तो आप अचार के साथ खाइए, जैसे भी आप खाना पसंद करते हो। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप लोग को रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे हम अगली रेसिपी में। Thank you.